यह जो आपको सामने दिखाई दे रहा है यह है यूफोर्बिया मिली और यह वाला है यूफोर्बिया पॉल्चिरिमा और आज हम इनी प्लांट्स में बात करने वाले हैं एक स्पेसिफिक इंफ्लोरेसंस के बारे में जो की है साइथियम इंफ्लोरेसंस और यह वाला जो इन फ्लोरेसंस है यह यूफोर्बिया सी फैमिली का एक मॉस्ट मॉस्ट इंपॉर्टेंट फीचर होता है और आज हम इसी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं तो यह जो इन फ्लोरेसंस होता है यह यूनिसेक्श्वल फ्लोर्वर से रिलेटिड है ज तो अभी आप देखिए ये जो है ये हैं ब्रैकेट जो आपको कलरफुल दिखाई दे रहे हैं पैटल्स के रूप में और इनके बीच में जो आपको छोटा सा ये फूल सा बनावा दिखाई दे रहा है ये है एक्च्वल में इसके यूनिसेक्श्वल फ्लावर तो साइस्थि चारो आर में रहते हैं नियूमरस मेल फ्लावर और इन में पाई जाती हैं नैक्टर ग्लेंट जो की अलग-अलग मेंबर्स के साबसे अलग-अलग हो सकती है तो अब हम अगर यूफ़र्बिया मेली की बात करें तो यहां देखिए ये जो है ये हैं इसके कप शेप ब्रैकि की स्टिग्मा यहां एक सिंगर फीमेल फ्लावर विद 3 स्टाइल और स्टिग्मा और इसके साइड में आपको डिटए-डिटर से बिखाई ए रह somethin के बाता दू इलो है और इसको येल्वड की बटन शेप दिखाई देए लहा इसके Nectar Glance और यही हम बात करें यूफोर्बिया पर्ल शेडिमा में तो यहां देखिए यह है इसमें Scythium Influorescence जिसमें यह जो आपको दिखाई दे रहे हैं यह यह हैं इसके Nectar Glance और इसके बीच में यहां सेंटर में है एक फीमेल फ्लावर और यह जो आपको यलो डॉटेट से दिखाई दे रहे हैं यह हैं इसके मेल फ्लावर In short अगर हम बात करें तो Scythium Influorescence है यह एक Look Like Flower Influorescence है जिसमें Bracket है वो बना लेते हैं Cup Like Structure जिसको बोलते हम Invocular जिसके Center Part में होते हैं Unisexual Flowers जिनमें बेलकुल सेंटर में मिलेगा आपको एक Female Flower जिसमें तीन स्टिग्मा मिलती है और वो होता है Tricarpulary Syncarpus Type का जो की घिरावा रहता है Numerous Male Flowers में और Male Flowers में सिर्फ एक Anther मिलता है और इसके साइट में मिल जाती है आपको नेक्टर क्लेंट सो यह हो जाता है साइथियम इंफ्लोरसंस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक, SHARE, SUBSCRIBE, AND COMMENT और या, VISIT THE CHANNEL